तीन सितंबर ब्रिश्पतिवार पहला पार कुरिंतियों के नाम संत्पालूस का पहला पत्र अध्यतीन पद संख्याएं 18 से तेश तक पार का मुल वाक्या है सब कुछ आपका है परन्तु आप मसी के और मसी ईश्वर के हैं कोई भी अपने को धोखा ना दे यदि आप लोगों में से कोई अपने को संसार की द्रिश्टी से ज्यानी समस्ता हो तो वा सचमुच ज्यानी बनने के लिए अपने को मुर्ख बना ले क्योंकि इसंसार का ग्यान इश्वर की द्रिश्टी में मुर्खता है धर्म ग्रंत में यह लिखा है वह ग्यानियों को उनकी चतुराई से ही फसाता है और प्रभु जानता है कि ज्यानियों के तर्क बितर्क निशार है इसलिए कोई भी बनिशों पर गर्ब ना करे सब कुछ आपका है चाहे वह पावलुस अपोलो अथ्वा कैफस हो संसार हो जीवन अथ्वा मरन हो भूत अथ्वा भोश्य हो यह सब आपका है परन्तु आप मसी के और मसी इश्वर के है यह प्रभु की वानी है संद लुकस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याई पांच पदसंग्या एक से ग्यारा तक एक दिन एश्व गेनसरत की जहिल के पास थे लोग इश्वर का वजन सुनने के लिए उनबर गिरे पड़ते थे उस समय उन्होंने जहील के किनारे लिगी दो नाबों को देखा मच्विये उनपर से उत्तर कर जाल दो रगे थे येश्व ने सीमोन की नाब पर चड़कर उसे किनारे से कुछ दूर ले चलने के लिए कगा इसके बाद वो नाब पर बाइट कर जनदा को सिक्षा देने लगे उबदेश समाप्त करने के बाद उन्होंने सीमोन से कगा नाब को गेगरे पानी में ले चलो और मचली आम पकड़ने के लिए अपने जाल डालो सीमोन ने उतर दिया गुरुवर राद बर मेगनत करने पर भी आम कुछ नहीं पकड़ सके परन्दु आपके कहने पर मैं जाल डालूंगा ऐसे करने पर बहुत अधिक मचली आम फस गई और उनका जाल पटने को हो गया उन्होंने दूसरी नाब के अपने सात्यों को इसारा किया कि वो आकर मारी मदद करो वे आये और उन्होंने दोनों नाबों को मचलीओं से इतना भर लिया कि नाबें डूबने को ओ गई ये देखकर सिमों ने येशु के चरणों बर गिर कर कगा प्रभू मेरे पास से चले जाए मैं तो पापी मनुशु हूं मचलीओं के जाल में पशने के कारण वग और उसके साती बिस्मीद हो गये येगी दशा याकूब और योगन की भी थी ये जबेदि के पुत्र और सिमोन के साचेदार थे येशु ने सिमोन से कगा डरो मत अब से तुम मनिश्यों को पकड़ा करोगे पे नाबों को किनारे लगा कर और सब कुछ चोड़कर येशु के पीछे हो लिए यह प्रभु का दीव येशु समाचार है आज के प्रदमपाथ कुरियंदियों के नाम संद पावलूस का पहला पत्र से था इसमें पावलूस कुरियंदियों के विश्वासियों को उनके बीच प्रजलीद एक महुतपुर्ण विशे पर उने सतर्क कर रहे हैं उनके बीच भेद बावदा कुछ लोग अपने को पावलूस का अनियाई कुछ अपने को अपोलों का अनियाई और कोई अपने को कैपस का अनियाई समझने लगे इनके बावरे में हम प्रेड़ों का कारिकलव अध्याई अठार में पढ़ते हैं चोवी से अठाईस तक में हम पढ़ते हैं कि अक्विला और प्रशीला ने उनको सुसमाजार की फूरा सार समझाया और अपोलों ने वगांगे विश्वासियों को विश्वास में इतना दृड़ किया और बहुत लोग अपोलों को अपना गुरु मानने लेगा प्रवियेश्वी ने पेतरु से कागा इस चक्टान पर मैं अपनी कलिसया कड़ा कर दूँगा इसलिए वहां के विश्वासि कुछ कोई अपने को पेतरुस का नियाई मानने लेगा कोई अपने को पावलुस का नियाई कोई अपने को अपोलो का नियाई ख़ने लेगे और वहां बर इस तरह का बेदभाव हुआ करता था पावलुस अभी चितिली कर करते हैं आईसे आईसे सोच संसारी कोता है अपने को किसी बड़े बेक्टी से जोड़कर आपने मगत बढ़ाना चाहते हैं यह संसार की दुरुष्टी हैं कोई मगा बलियों के साथ बागुबलियों को अपना द्यदा समझने वाले हैं कोई अपनी पदो नदी के लिए और प्रदिश्ठा के लिए सम्मान के लिए अपने प्रभाव राणने के लिए किसी न किसी ये विभाजन या ग्रूप बनाते है पहलुस कहते हैं ये सब संसार की बात है संसार में ये सब दिखाई देते हैं परनुद आप लोग विश्वासियों के बीच आईसा नहीं होना चाहिए विश्वासी इसवर पर नर्बर रहते हैं उनका सब से बेड़ी ताकत प्रार्तना है और पवितरात्मा का अभिश्यग और जिवन में बिनम्रदा बिने और विश्वास के लिए थ्याग, बलिदान और दूसरों की सेवा इसके द्वारा विश्वास द्रड रगता है वो इश्वर के राजी के चिन होता है पवलुस कहते हैं विश्वासी में कोई बेदबाव नहीं वनना चाहिए गिलियत्यों के नाम पवलुस का पत्र ध्याए तीन पत्र संग्या अठाइस में पवलुस लिखते हैं अब ना तो कोई जगुदी है और न जुनानी ना तो कोई दास है और ना सुदंद्र ना तो कोई पुरिश है और ना स्री अब सब ये श्वमसी में एक है पवलुस हमें सिखाते हैं कि हमें एक जुटदा से इस संसार में रगेना बीविदा में एक अधा ये हमारा भार्दी संस्कृति का भी एक लच्टन है बीविदा में एक अधा कलिसिया का भी एकी लच्टन है बीविदा में एक अधा धर्म के नाम बर जगड़ा नहीं होना चाहिए ये इश्व और सबों को समान्दू से प्यार करते हैं जैसे जोगन का सुसमाजार में बढ़ते इश्व ने संसार को इतना प्यार किया कि उसे ने अपने एकलोते पुत्र को संसार के लिए अर्पित कर दिया और हम जानते हैं कि येश्व अम सबों के लिए मरा ना के बल जगुदियों के लिए ना तो गैर जगुदियों के लिए जुनानियों के लिए बारिजयों के लिए हर धर्म के विक्तियों के लिए येश्व कृस पर मरे है और येश्व ने अमें सिकाया हम सबोंगा अंदिम लच्छी है ये इसर को प्राप्त करना सबी जादियोंगा सबी लोगोंगा सबी धर्मोंगा एक मात लच्छी है ये इसर को प्राप्त करना और उसके लिए ये की रास्ता है प्रवेश्व ने कागा मारक सत्य जीवन माय हुम मुझसे हो कर गया बिना कोई भी पिता के पास नहीं पहुंचता है और ये विश्वास है विश्वास सबों को पिता के पास ले जाने वाला एक मातर रास्ता है इसुन ने सारी स्रिष्टी किये और इसमें कोई सीमा ये नहीं सीमा इंसाने बनाया है और राजी की सीमा हम अपनी संभती की सीमा बनाते हैं राजीों की सीमा बनाते हैं इसुन ने किसी प्रगार का सीमा नहीं बनाया इसुन ने सब इंसान को दे दिया सबसे बड़ा मूली है वो इंसानित है वोगी एप्रव येशु हामें इश्वर के पुत्र पुत्रिया मनने का अधिगार उन्होंने दिया है आज के सुसमाजार में हम पड़ते हैं कि येशु अवदूद ग्रस्त ब्यक्ति को चंगाई दिया येशु काहिना के विवाव में पानी को दाकरस में बदल दिया इसलिए लोगों के बीच येशु के बार में जानकारी थी इसलिए येशु की सिच्छा सुनने के लिए गनेसरत के चील के पास बहुत भीर आई थी और येशु वगाम बस सिच्छा देते रहे थे तब येशु ने जील के किनारे लेगी दो नावों को देखा और उनके मच्वे निकल गए थे और येशु ने उस नाव का मालिक सीमोन से कगा कि वो थोड़ा जील में दूर ले चलो थाकि वहां से येशु लोगों को अभी बहुदन कर सकते हैं पेत्रुस और उनके साती पूरे रात मेंगनत किये थे पर दू ने कुछ मिला नहीं और वे निराश होकर रगे थे उस समय येशु सिच्छा देने के बाद पेत्रुस का इस मगाब पेत्रुस ने येशु के लिए एक बड़ा उपगार किया उसने अपना ये चोटा नाव येशु के लिए प्रभजन देने का वियरी बना दिया येशु ने पेत्रुस से का गा नाव को गेगरे पानी में ले चलो और मचलियां पक्ड़ने के लिए अपने जाल डालो पेत्रुस उस्ताद दा मचलियां पक्ड़ने का येशु पेत्रुस उस्ताद है जानकारी रखते दे परमबरा से उन्हें एक काम मिला है और पूरे का पूरे जैनसरत के चील का उनको पता है काम मचली मिलता है येशु बड़ाई का बेटे के रूमें समाज में माना जाता था उनको मचली पक्रण के बारे में कोई जानकारी नहीं है पर भी पेत्रुस करते हैं गुरुवर पूरे रात हम लोग ने मेनत किया है अब कुछ भी नहीं मिला पर दो आपके करने पर माई जाल डाल लूँगा और उसने जाल डाला और आम जानते हैं कि ये शुके करने पर पेत्रुस ने जाल डाला और इतनी जादा मचली उन्होंने पकड़ लिया पेत्रुस बिस्मीद हो गए ये मगान चिन चमतकार उनके सामने हुआ है पेत्रुस प्रभु के सामने खड़े होकर कालते हैं प्रभु मेरे पास से आप चले जाए पहले गुरुवर बोलते हैं अभी पेत्रुस समझ गई ये सादारन विक्ति नगी ये बड़ाई का बैटा नगी ये कोई गुरु नहीं ये कि सिछा देने वाला ये प्रभु है ये इश्वर है इसलिए वो कलते प्रभु मेरे पास से अप चले जाए माई पापी इनसान हूँ प्रभु ये इस्वर ने पेत्रुस के चोटी से एस थ्याग के लिए उन्होंने अपने नाव ये इस्वर के लिए समर्पित किया हाई येश्वर ने पेत्र उसके लिए बहुत बड़ा खारी किया है कि अमें प्रदिपल देते हैं कुलूशेंगे नाम पत्र में हम पढ़ते हैं अध्याई चार पत्र संगिया पंत्र में लवदिक्या के भाईयों को नुमपा और उनके घर में एकत्र वने वाली कलिसिया को नमस्कार देने के लिए पहल उसे लिखते हैं एचोटा सा परिवार वहां अपने घर को कलिसिया के रूम में विश्वासियों के लिए प्रार्थना के रूम में दे दिया क्योंकि पुलाने जमाने में कोई कलिसिया बड़ा गरजागर नहीं थे विश्वासियों किसी के परिवार में आते थे और ये स्री ने अपने परिवार को विश्वासिय प्रार्तना करने के लिए जगा बनाक दे दिया, और ये अनिकर आशीस है, परंदु असली में पेत्रुस पकड़े गए, सबसे बड़ी मचली पेत्रुस है, ये प्रभु उन्हें अपने कारी के लिए बुला लिया, पेत्रुस का ये बुलागट है, पेत्रुस अपने को, पी इनसान हो, आप मुझसे दूर हो जाए, अर एक इनसान जो प्रभु के सामने आता है, अपनी असलियत समझते हैं, इस्यास नभी के बारे में हम बढ़ते हैं, अध्याइचे में, इस्यास करते हैं, ये प्रभु मैं पापी इनसान हो, पापी ओटों वाले लोगों के साम प्रभु ने उनको बुलाया और कगा कि अभी से तुम मचली पकड़ने वाला नगी होगा तुम मनिश्यों को पकड़ने वाला होगा उनको उनका इप मिश्यन शुरू हो गया प्यत्रुस का एक नया मिश्यन जो प्रभु के साथ रहने का मिश्यन असली में प्यत्रुस ने प्रभु को पकड़ लिया है प्यत्रुस को प्रभु ने अपने शिश्य के रूम में चुन लिया प्यत्रुस की कोई योकिदा नहीं जैसे मदतरसा करती है गौड डस नोट कॉल्ड कॉलिफाइड प्यत्रुस के जीवन में यगी हुआ था प्यत्रुस इसके लिए योकिदा नहीं था प्रभु ने उनको बुलाया और उनको अपने शिश्यों का मुक्य बना देता है प्यत्रुस उस दिन अपने जीवन का सबसे बड़ी सफलदा इतनी जादा मचली पकड़ने की सफलदा वो सफलदा को थ्याग दिया ये श्रुके राज के लिए प्रभु करते हैं कि प्रभु जब हमें बुलाते हैं जो कुछ आम अटास्ट रहते हैं वो सबको छोड़ना पड़ेगा क्योंकि तभी प्रभु अमारे जीवन में कारी कर सकता है इसलिए प्रभु काते जो मेरा शिष्य बनना चाहता है वो आदम थ्याग करें वो जाए सब कूछ बेच दीजिए प्रभु ने कागा दा एक नव युवक प्रभु के पास आये दे धनी युवक वो शिष्य बनना चाहता दा प्रभु ने कागा जाओ अपनी संबत्ती गरीबों में बाट दो आओ इसके बाद आओ मेरा शिष्य बन जाओ प्रभु यह हमसे एगी चाहते है आओ अमपरो को देनिवाद दे इस बुलागट के लिए और एक विश्वास ही बुलाए गए हैं प्रभु के कारी के लिए प्रभु उनके जीवन में मगान कारी करते आये हैं आओ अमपरा अर्थना करे यह प्रभु तेरी आक्यावों का पालन करने में तु अमें शक्ति दे तेरी आक्याव अमारे लिए तेरा बुलागट अमारे लिए आनिक्रव राशिस है यह प्रभु आम पूर्ण रुसे अपने लिए तेरे काम के लिए समर्पित करे अपने को तेरे कारी में समर्पित करे तु गी हमारा मालिक है सक्पूच तुसी हमें मिला है और जब हम बापस कर देते हैं ये प्रभू ये तेरे ही दान हम बापस करते हैं हम इसलिए धन्यवाद देते हैं ये प्रभू ये प्रभू तु हमसे कहते हैं आगे जाओ गेरे पानी में जाल डालो तेरे लिए आवर जादे से जादा सरद्धा बक्ती से कारी करने में तू हमें संबन कर यह प्रार्त नाम करते हैं अमारे प्रभू क्रिस के द्वारा आमेन